electrical और सोलर प्लांट की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल वाले नोटिफिकेशन को कर लीजिए ऑन, जिससे हमारी जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। देखिए दोस्तों, यह एक 11 केवी की VCB है, Vacuum circuit breaker है। तो यहाँ पर जो पैनल होता है उसका जो नीचे वाला पोर्शन होता है, नीचे वाला साइड होता है, वहाँ पर इसके लिए जो ट्रॉली होती है, VCB की जो ट्रॉली होती है, उसको रखा जाता है नीचे की साइड। और ऊपर की साइड जो है वो कंट्रोल सिस्टम होता है, कंट्रोल पैनल होता है। तो वहाँ पर वोल्ट मीटर लगाए गए हैं और सिलेक्टर स्विच लगाए गए हैं और ऑन ऑफ करने के लिए स्विच लगाया गया है। और वहाँ पर हमारे मीटर भी लगे हुए हैं और इंडिकेटर भी लगे हुए हैं। और सबसे ऊपर जो है वो रिले लगी हुई हैं जो कि हमारे सेफ्टी के लिए होती हैं, तो वो सारी रिले यहाँ पर लगाई गई हैं। तो जो नीचे का जो पार्ट होता है उसमें इस प्रकार की ट्रॉली को लगाया जाता है, इसी में मेन वर्क होता है और इसी के आधार पर ही इसका नाम रखा जाता है कि Vacuum circuit breaker. तो देखिए यहाँ पर जो इसका जो पार्ट है, इसका जो ट्रॉली है, तो इसमें ये देखिए जो हमारे जो तीन कनेक्टर टाइप दिखाई दे रहे हैं, इसको जो क्लस्टर बोला जाता है। तो ये क्या करते हैं, जो इनपुट सप्लाई होती है उसमें फिक्स हो जाते हैं और इनपुट सप्लाई है वो ऊपर की साइड हमारी कनेक्ट हो जाती है। तो देखिए, और ये सिलेंडर टाइप जो दिखाई दे रहे हैं, इनके आधार पर ही, इन्हीं की वजह से इसका नाम Vacuum circuit breaker होता है। तो वो हम आपको आगे इसके डिटेल में बताने वाले हैं, पहले इसके जो कंस्ट्रक्शन है उसको देख लें। उसके बाद जो आउटपुट सप्लाई है उसमें हमने क्या किया, ये जो बस बार है उसको हमने आउटपुट सप्लाई में तीनों फेस को शॉर्ट करके और एक बस बार से हमने इसको क्या है अर्थ पे कनेक्ट कर दिया है, अर्थ कर दिया है। तो जी ये हम कब यूज़ करते हैं, जब हम पैनल में ऊपर जो कंट्रोलिंग पैनल है वहाँ पर कोई काम कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं, उस ट्रॉली को निकाल के, जो हमारी मेन ट्रॉली होती है उसको निकाल के इस ट्रॉली को उसमें फिक्स कर देते हैं। इससे होता क्या है, जो भी करंट या वोल्टेज रह जाता है लाइन में वो इससे डिस्चार्ज हो जाता है, हमारा अर्थ हो जाता है। और अगर ये कोई भी करंट या वोल्टेज आता है कहीं से तो वो भी इसमें अर्थ हो जाता है, इसको लगा के रखना पड़ता है। और हम ऊपर जो कंट्रोल पैनल है उसमें काम करते रहते हैं बिना किसी डर के। तो अभी कुछ जो पैनल हैं वो आते हैं उसमें अर्थ स्विच है वो पैनल के अंदर ही रहता है, लेकिन इसमें जो है वो ट्रॉली टाइप ही अर्थ स्विच यूज़ किया गया है, तो वही उसमें लगता है। और अगर ये नॉर्मल जो हमारा ट्रॉली होती तो उसमें जो नीचे की साइड हमने जिस प्रकार से तीन हमारे जो क्लस्टर लगे हुए हैं, उसी प्रकार से ऊपर की साइड जहाँ पर हमने बस बार से शॉर्ट कर रखा है वहाँ पर भी हमारे जो क्लस्टर लगे होते तीन सेम प्रकार के, जो उसमें हमारी आउटपुट सप्लाई में भी कनेक्ट हो जाते। और इस पैनल में जो कॉन्टैक्ट होते हैं उसको कनेक्ट या डिस्कनेक्ट करने के लिए जो स्प्रिंग मैकेनिज्म होता है वो वर्क करता है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर जो है वो नीचे की साइड जो नीचे वाला कॉन्टैक्ट है उसमें स्प्रिंग टाइप मैकेनिकल मैकेनिज्म का यूज़ हुआ है। तो ये जो सिस्टम है वो उसी का है। तो इसमें जो भी हमारा जो कमांड देते हैं हम पैनल को, तो वो स्प्रिंग की सहायता से ये ऑन या ऑफ करा देती है।
तो देखिए दोस्तों, अब इसके बाद समझेंगे हम इसकी वर्किंग की एक कैसे वर्क करता है। तो देखिए मेन वर्क होता है यहीं पर। देखिए दोस्तों, ये जो सिलेंडर टाइप हैं इनको बोला जाता है वैक्यूम इंटरप्टर। और जो पैनल है, VCB पैनल होता है, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट वर्क इन्हीं का होता है और इसके आधार पर ही इसको Vacuum circuit breaker बोला जाता है। तो इनका क्या वर्क होता है, तो देखिए जो इंटरप्टर हैं उनके बीच में कॉन्टैक्ट होते हैं जो कनेक्ट या डिस्कनेक्ट होते हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके जो इंटरनली पार्ट है उसके द्वारा समझते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा वैक्यूम इंटरप्टर का इंटरनली पार्ट है, इसमें इस प्रकार से वर्क होता है, इस प्रकार से इसको देख समझ सकते हैं हम। तो देखिए सबसे पहले जो एक कंडक्टर होता है, एक टर्मिनल होता है, इसमें फिक्स रहता है, जो कि आउटपुट वाला होता है, ऊपर की साइड जो होता है वो फिक्स रहता है। तो इसमें ये फिक्स कंडक्टर है जिसको एयर टाइट कर दिया जाता है, फिक्स कर दिया जाता है। ये फ्लेंज दिखाई दे रही है, फ्लेंज के द्वारा ये बिल्कुल फिक्स है, ये बिल्कुल भी मूव नहीं करता और इससे ना तो एयर अंदर आएगी ना बाहर जाएगी, ये बिल्कुल एयर टाइट रहता है, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा साइड हमारा दूसरा टर्मिनल है, ये हमारा मूवेबल टर्मिनल होता है। तो जब भी हम पैनल को कमांड देते हैं ऑन या ऑफ करने के लिए, तो जो हमारा ये मूवेबल कंडक्टर होता है ये मूव होके हमारा जो फिक्स्ड कंडक्टर है उसमें टच हो जाता है। तो जब ये टच होता है तो जो हमारी सप्लाई है वो आउटपुट में मिलने लगती है। तो ये जो मूवेबल कंडक्टर है ये कैसे मूव करता है, तो इसको सहायता करती है जो बेलोज, ये बेलो लगी है ये इसको मूव कराती है। और जो बेलो है वो डायरेक्टली कनेक्टेड होती है हमारी जो स्प्रिंग, जो स्प्रिंग मैकेनिकल होता है, स्प्रिंग मैकेनिकल मैकेनिज्म होता है, उससे डायरेक्टली कनेक्ट होती हैं। तो जैसे ही हम इसको कमांड करते हैं तो जो हमारी बेलोज हैं वो इस कनेक्टर को, कंडक्टर को मूव कराती है और मूव करा के ऑफ या कनेक्ट या डिस्कनेक्ट इसको करा देती है। तो देखिए दोस्तों, अब इसका जो मेन वर्क है वो है वैक्यूम का। वैक्यूम क्या होता है उसको अगर समझें तो वैक्यूम एक ऐसी स्पेस जहां पर कोई भी पार्टिकल ना हो, ना तो गैसेस का, ना एयर, ना ऑक्सीजन, कोई भी पार्टिकल वहां पर ना हो, कुछ भी ना हो, उस जगह को वैक्यूम बोला जाता है। इसमें जो ऑक्सीजन रहती है वो उसको निकाल दिया जाता है, क्योंकि जो ऑक्सीजन है वो आग लगने के लिए ऑक्सीजन का होना बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो इसमें से जो ऑक्सीजन है उसको निकाल दिया जाता है और जो भी कोई पार्टिकल्स होते हैं सभी को यहाँ इसमें से निकाल दिया जाता है, जिससे जो हमारे जो कॉन्टैक्ट हैं, ये दोनों कॉन्टैक्ट हैं, जब कनेक्ट या डिस्कनेक्ट होते हैं तो जो करंट है इसमें हाई रहती है, वोल्टेज हाई रहता है। तो जैसे ये कनेक्ट या डिस्कनेक्ट होते हैं तो इसमें कुछ आर्क है वो उत्पन्न होती है। तो जो वैक्यूम है वो क्या करते हैं, उस आर्क को समाप्त कर देता है, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन नहीं है तो जो आर्क है वो ज़्यादा तेज़ नहीं होगी, वो जितनी भी वहाँ पर निकलेगी जब हमारे कॉन्टेक्टर कनेक्टर डिस्कनेक्ट या कनेक्ट होंगे तो जो वैक्यूम है उसको समाप्त कर देगी। तो इससे होता क्या है, जो हमारे आर्क ना होने से जो हमारा कॉन्टेक्टर है, इसके कनेक्टर हैं, वो उसकी लाइफ बढ़ जाती है, वो ख़राब नहीं होती है। क्योंकि अगर हम घरों में देखेंगे तो जो हमारी सॉकेट है, अगर सॉकेट में कोई हम लोड कनेक्ट करते हैं और उसमें बार बार कनेक्ट या डिसकनेक्ट करते हैं, तो अगर वो थोड़ा लूज़ रहता है और उसमें स्पार्क होता है तो कुछ टाइम बाद पता चलता है कि जो हमारी सॉकेट है वो जल जाती है, ख़राब हो जाती है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है, इसमें जो आर्क है वो कुछ ही समय के लिए उत्पन्न हो पाती है और जो वैक्यूम है उसको बिल्कुल समाप्त कर देता है। एक जो हाफ साइकिल होती है उसमें ही उसको समाप्त कर देता है। तो इससे ज़्यादा आर्क है वो उत्पन्न नहीं हो पाती है, जिससे जो हमारे जो जो कनेक्टर हैं जो टच होते हैं, कंडक्टर टच होते हैं, तो वहाँ पर ये सही रहते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं, जलते नहीं हैं। तो इसकी इसमें लाइफ बढ़ जाती है। और इसका एक और बेनिफिट है कि जब भी ये कनेक्ट या डिसकनेक्ट होते हैं तो इसका जो आवाज़ है, इसका जो साउंड है, नॉइज़ है, वो बहुत ही कम होती है। थोड़ा सा साउंड होगा कि ये जो कनेक्ट है हुआ है या डिसकनेक्ट हुआ है, इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा साउंड नहीं आता है, क्योंकि इसके अंदर कॉन्टैक्ट हैं वो कनेक्ट या डिसकनेक्ट होते हैं, तो इससे जो साउंड है वो बाहर तक हमारा नहीं आता है। और ये बिल्कुल स्मूथली वर्क करता है, बहुत ही आसानी से इसको वर्क करा सकते हैं। अगर इसके यूजेस की बात करें तो इसमें जो यूज़ है वो हम ट्रांसफार्मर हुआ या कोई बड़े-बड़े पैनल्स हुए, मशीन हुई, उसमें इसका यूज़ करते हैं। और अगर कहीं पर हम सप्लाई को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं तब भी हम इसका यूज़ करते हैं। तो ये क्या करते हैं, फॉल्ट को बहुत ही जल्दी सेंस करता है। मान लीजिए हमने ये पैनल ट्रांसफार्मर में लगाया, तो अगर ट्रांसफार्मर में कोई छोटा सा भी फॉल्ट होगा, कोई भी फॉल्ट होगा, तो वो उसको बहुत जल्दी सेंस कर लेता है और सेंस करने के बाद जो ब्रेकर है वो सप्लाई को ऑफ करा देता है, ट्रांसफार्मर की सप्लाई को ऑफ करा देगा, ट्रिप करा देगा, जिससे जो बड़ा फॉल्ट है वो होने से बच जाएगा। ये वर्क करता है हमारे बॉडी के नर्व सेल की तरह, इतना फास्ट होता है। यहाँ देख लीजिए, जैसे हम किसी बॉडी में, हमारे कोई भी बॉडी पार्ट पे कोई छोटा सा कीड़ा या कुछ भी आ जाता है तो हमारे जो नर्व सेल होते हैं वो बहुत जल्दी इसको समझ लेते हैं कि कहाँ पर क्या है, तो वो हमारे माइंड को इसका डाटा भेजते हैं कि यहाँ पर कुछ चीज़ है। तो हम क्या करते हैं, जैसे ही हमें पता चलता है तो हम किसी भी चीज़ से जहाँ से उपयोग हो उससे उसको हटा देते हैं। इसी प्रकार से ये पैनल वर्क करता है। जैसे इसको पता चला कि यहाँ पर कोई फॉल्ट है तो ये कुछ एक ही सेकंड के अंदर ही पैनल को ऑफ करा देता है, ट्रिप करा देता है, जिससे जो हमारा बड़ा फॉल्ट है वो होने से बच जाता है। ये बहुत ही इसमें कारगर साबित होता है छोटे-छोटे फॉल्ट के लिए भी। अगर हम इसके एडवांटेजेस की बात करें तो इसके बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं। जैसे कि इसका कंस्ट्रक्शन देखा जाए तो ये जो पैनल्स हैं वो बहुत ही कंस्ट्रक्शन इसका बहुत ही अच्छा होता है, इसको इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है। और ये जो स्पेस है वो बहुत ही कम स्पेस लेते हैं। और इसमें जो इसका जो साइज़ है बहुत कम होता है, तो इसको हम कहीं भी सेटअप कर सकते हैं। और यहाँ पर जो इसके ट्रांसपोर्टेशन है वो भी बहुत कम हो जाता है, बहुत ही आसानी से इसको कर सकते हैं। और इसकी दूसरे एडवांटेज इसकी बात करें तो इसको जो हमारा ऑयल circuit breaker होता है उस प्रकार से इसमें जो है वो कोई भी हमारा कॉस्ट नहीं लगता है, कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। ये हमारा वैक्यूम पर ही डिपेंड होता है, तो इसमें कोई भी चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इसका जो मेंटेनेंस है, इसका मेंटेनेंस बहुत ही कम होता है, लो मेंटेनेंस है, कोई ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं है। और इसका जो ऑपरेशन है वो बहुत ही इजी होता है, कोई भी इसको आसानी से ऑपरेट कर सकता है। और इसमें जब हम ऑपरेट करते हैं तो इसका जो नॉइस है वो उसमें नॉइज़ बहुत कम होता है। जब हम इसको ऑन या ऑफ़ करते हैं तो थोड़ा सा साउंड होता है, ज़्यादा इसमें साउंड नहीं होता है। और सबसे अच्छी बात इसकी होती है, ये बहुत ही सेंसिटिव होता है, छोटे-छोटे फॉल्ट्स को भी बहुत जल्दी सेंस कर लेता है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है इसकी ये कि ये बहुत ही जल्दी इसको सेंस करता है। और इसको हम बार-बार बंद या चालू कर सकते हैं, इससे इस पर कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। ये इसके जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो ख़राब नहीं होती है, सही से वर्क करते हैं। और अगर इसके डिसएडवांटेजेस की बात करें तो इसमें ज़्यादा कोई डिसएडवांटेजेस नहीं है। इसमें एक डिसएडवांटेज है कि ये जो है वो ज़्यादा बड़ी लाइंस के लिए नहीं होता है, ये हमारा तैंतीस के वी की लाइन तक ही वर्क करता है। उसके बाद हमें एस एफ सिक्स जो हमारे circuit breaker होते हैं उसका यूज़ करना पड़ता है हमें। इसके बाद जो हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे उसमें हम आपको प्रैक्टिकली करके बताएंगे कि ये जो VCB है वो कैसे वर्क करता है, कैसे ऑपरेट करता है। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी VCB पैनल की, vacuum circuit breaker panels की। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और इसमें कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप उसको कमेंट करके हमें ज़रूर बता सकते हैं। और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे हम कोई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। क्योंकि हम electrical maintenance से रिलेटेड और सोलर प्लांट्स के मेंटेनेंस से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं।